विश्णु प्रुहाकर गाउंवाली रिकूर्टर का आप सभी को नमशकार है और गाउंगी रच्छा जो है ना कहा जाता है काली माई करती हैं और डी बावा करते हैं और गाउं के लोग ही सही बात है कहीं ने कहीं शंशकारों को बुजुरुगे के दिये हुए वादों को जो परिवार के बुजुरुग जो कह गए उसी राश्ते पर आज भी गाउं के लोग चलते हैं आज जब मैं अपने गाउं के काली माई मंदर में पहुंचा हूं जब भी मैं फ्री राता हूं अकेला राता हूं तो यहां दख्षन करने आ जाता हूं मुझे बड़ा अच्छा लगाई यह देखी कि जब हमारे हां साधी वादी होता है तो पहला नी मंत्रण अपने काली माई को दिया जाता है यहां लिका है गोनहा काली माई नेवता शुकार करें कितना भाव है पारश राय के बढ़िया की शादी है यह पप्पु है पहला नेवता काली माई के और वड़ा अच्छा लगा मुझे यह देखे के देखें के लोगों में इस तरीके का भाव और कहा जाता है कि गाउं की जो देवी हैं जो गाउं की रच्छा करते हैं जब गाउं के किसी बेक्ति पर दुख को बाधा स्वंकट आता है तो वो पहला जो किसी को याद करता है तो काली माई को याद करता है डी बाबा को याद करता है शिवान के जो देवतायम को याद करता है और इसलिए कहां भी जाता है कि काली माई हर दुख और सुख की साथी है जो भी समस्या होता है गाउं का वि बुजूर्गों की परंपरा कहीं गाउं भी निभाता है और गाउं के देभी काली माई दुर्गा माई जी के जे गाउं के लोग भी माने ला तो घर के बुजूर्ग माई बहीं परिवार के लोग अब कौनों दिक्कत भी आवला तो कहला है काली माई दुख वेहार संकत दू स्वेसज़ातल गाउं की परमपरा गाउं के why अझे think गाउं के संस्कार और कमेंट की एक अपने मंदिर का ली माई के मंदिर पर का जांक वो याद करता है व्यसें करने बाएक कमेंट करें करें को में बाता है मिले और आप कर जीवन